नमस्कार मित्रान्नो आज अपन अपल्या नॉलेज सेशन मदे खुप महत्वचा विश्य बोलना रहोत। जसा कि तुम्हें टीवी स्क्रेन वर पहाता है कोल्लापुर्चा अम्भाबाईच हे मंदिरा है हैला आपन नमस्कार कोरुना अपल्या सेशनला सुरुवात कर विया आणि हे पिक्चर मित्रान्नो आपन जैवी लहानास्तो त्यावी अपले आईवडील, पालग या अंचा वरोबर आपन मंदिरान मदे जायला सुरुवात करतो भक्ती भाव आपन तयार होतो, पन जैशेश आपन मोठे हो जातो जिद्न्यासुरुत्ती वाड़ते, इंटलेक्ट वाड़तो, मत या इंटलेक्ट मदे वाय, हे सग कशा साथी, हे प्रश्ण याला चालू होतात आणि जर आपनला तयार वेरी व्यवस्ति जरका तयाची महाईती उपलब्द नाई जाली, तर कदी-कदी आपन कही आशास तराला पोहस्तो की हे सग एक कॉंसेप्ट्स आहे, तर आपन रिजेक्ट करला चालू करतो, या अवाइड करला चालू करतो, पन जर आपनला वेरी या शास्त्रोक्त गोष्टिंची महाईती महाईली, मंदिरांची महात्व मंजे काया है, तर अपन पहलांदा स्वता या गोष्टि जानून, इत्रा ना देखिल व्यवस्तित सांगु शक्तो, आणि ही महाईती योग्ये विदी महाईली पाईजे, जनरली लोकाना काय ये रिटार्मेंट नंतर, आणि उत्तर काला मदे अपले वयाचा गेतला पाईजे, पन मी काल चेक बुक वाचत होतो, योग वशिष्टा, याचा मदे लहलेला है कि जर अपले ला ही महाईती तुम्चा वयाचा सोलाव्या, आठ्राव्या, विशावर्षी जर कालाली, तर या गोश्टेंचा चांगला आपले सोता साथी उपयो करूंगी हो शकतो, तर मंदिराचा महत्व काई, नेमक, तर पहिली गोश्ट जी एते, कि मंदिर मंजे बेसिकली एक एनरजी सेंटर आहे, आता या गोश्टे आपन बर्याच वेडियोज मदे बागर आईकले अस्तिल जाशे आपली जोतिर लिंगा है, एनरजी सेंटर मंजे नेमक काई, तर पूर्वी जावधी मंदिर बांदली गेलीद, तर त्या ची विशिष्ट जागा निवणने आताली, तर अर्खिटेक्चर वेवस्टी सिलेक करने आताली, डायरेक्शन्स सिलेक करने आताली, आणि या एनरजी सेंटर मदे, जर आपन एक आरधा तास, पंदरा मिंट जाओन बसलो, तर अटोमेटिकली आपन ती उर्जा आत्मसाथ कराला सालू करतो, आता एक सिंपल प्रश्ण आसो शक्तो आपले आला, कि उर्जा तर सगदी कड़ा जा है, एनरजी तर सगदी कड़ा जा ह तर अट प्रश्ण आपन एक सिंपल एक्जामपल, हावा सगदी कड़ा सा है, अपन फैन खाले आपन का बस्तो, करन फैन मोदा हावा त्या ठीका नी जासत फिरते, आपन एसी लाओतो, कंडिश्निंग करतो, मंजे का है, कि ही उर्जा आपन लाओते त्या पर्टिकुलर ठ जास्ति जास्त प्रामानात उपलब दासते, तर मंदीर है पहीली गोष्ट मेंजे एक एनरजी सेंटर है, तुम्ही जोतिर लिंगान मदे वगरे, कदीजर गेला साल, तर अणि बेसिक महतों सकाया है, जावी तुम्ही कुटल्या ही मंदिरा मदे जाता, तिथा एक 15 मिनिट कि मान तुम्ही डोदे मेटून, ध्यान लाउन बसना जरूरी साहे, मंजेस ति आपन एनरजी आत्मसाथ करू शकतू, पना आता जहले काया मित्रा नो, आपन जाकाही मोठय मंद्रयान मदे जातो, इतकी गर्दी, इतकी लोकांची रेल सेल, एक 2 मिनिट देखिल आपन प्रावब्लम साहे, पन अशी खूप सारी मंदिर है मित्रा नो, जेचा मदे तुम्हाला शांतता मेदेल, छान जागा मेदेल, तुम्ही जाओन बसला, एक धा मिनिट, पंदरा मिनिट, तर एका सटल लेवल ला, जेका शांतते चा लेवल ला तुम्हाला ती उर्जा आत्म जाओन बसा, तुम्हाला कही कराईचा नाई है, पुर्वी चा रुष्यमुनिन नी अपले साटी हा गोष्टी तैयार केले लाहेत, तुम्हाला शांता एनर्जी गया, याचा फुर्चा दुस्रा महतवास कारण, याचा कड़ तुम्ही लक्ष दिया, कि अपन जावी मंद इतक्या चान सुन्दर सजाव ले ले आसतात, वेगवेगे दागीने, हीरे मानक, वेगवेवा प्रकारची सुन्दर फुल, उद्बत्या, इतक्या सुन्दर सेटप असतो, आता हा सगदा सेटप कशा सटी, याला पन एक खुप महतवाचा कारणा है, आता शास्त्रा मदे प्रत्याहार मणोंने एक टेकनिका है, मंजे का है कि आपला मन नहीं मी आपला पाच सेंसेस न भरकाट लेलाासतो, पास सेंसेस मंजे का है? दुरुष्टी, आकाला येन, आपली चव, आपला टर्च आनी सुगंद, तर आपली है जे पास सेंसेस हाहत, नहीं मी आपन बहर आवर ताना या 5 census ला कही ना कहीगा राया चाए सथ त्यामा मन नहीमी विचलीट असथ और मननला जरका तुम्fficiph la shanta कराया चे असेल तरो ये 5 census अपला ला विड्रा कोरन गो विड्रा कोरन ग हाँ मन्जे काै कि या 5 census ला शान्त ठेवून, कुटल्या ही विशय पदर्थान मदे सुखह मेदवन्याची इच्छा न ठेवता, तेला जरका शान्त तेना अपन अपनले जवद घुन बसलो, तर मन देखिल, आटोमेटिक शान्त होता, आता जाय वेदी, आता याचा कसा रेलेवन्स आहे, हे जे मी बोलो तो कि आपने आला सुन्दर मूर्तिया ही, देखनी मूर्तिया ही, दागी नाहेत, तर काइँ होता बगाँ? अपन दागी नाहेत, फुला सुन्दर अहेत, तेला अपनी दुरुष्टी, ति तो स्तबद जाले. इसेन्स तिक्स मैं जब जड़ो उदभत जान सुगन देता है पुलान चा सुगन देता है, तर आपला जो वास घेना चा सेंस है, तो स्तब्द जाला, छान आर्त्या कानावर पड़ता है, घंटा, त्यांचे नाद कानावर पड़ता है, मंदिरा मदे बगात सत्संग आस्तात, म्यूजिक आस्तात, तर आपला करन मधूर या गोष्टिया कानावर पड़ता है, तो सेंस है स्तब्द होता, तर आशे सग्रेस है जे रच्णा करुण थेवलेले आहेद, कि तुमी तिस जा तुम्चा सेंसे ला, छान त शान्थ और करा, मं तुमसे तुमसे तुन शान्त होया, जाल है, एकड़ा मं शान्त जाला, कि तुम्ही पधारतान पासुन ओड़ून गेहुन अपल्या मदे स्थब्द करून ठेवन्याची ही एक सुन्दर जागा आता तिस्र महत्वाचा कारण यहाजा मूर्ति आपन इतक्या सुन्दर बगतो बर्याच यंग जन्रेशन मदे मेत्रानों आता है प्रश्ना है कि मूर्ति मदेज द देखिलताना आता हल्ली मेना कठी ना है तर लक्षात ज्या मित्रानों मूर्तिया समझने पुर्वी देव काया है समझुन जरूरीचा है आता हा विशे वेगदा है वेवेकन अंदान नी खूपी अचा वर सुन्दर गुशी सांगित लेला है पन थोड़ क्या देव मंजे क बैक मैं आत्मा कीमित ब्राह्मन गूट्र अज्टना चेतना शक्ति अहम ब्रह्मासमी अहम ब्रह्मासमी मशे का है मीच ब्रह्मन है अनि यहां ब्रह्मन ला ना कुटला आकार आहे ना कुटला रूपा है हैलाच फार्मलेस मनताथ जला कुटला ही आकार नाही गुना नाही निराकार, निर्गुन पन तो निराकार, निर्गुन समझने पूर्वी त्याला पहिले अंद आकार असन जरुरेशा है करनकी अपला जे माइन दा है मित्राननो यहला चित्र यहला एक अदा आकार समस्तो त्याला जरका अपन महीती देंस प्रयतन केला तो फर अउगण असतो त्यामो देव सबन जासाटी जी पहिली में पहले कि तुम्हें माइनला कही तरी एक रूप आकार यह गोष्टि साधर करा त्याचा मना मदय यह ठासा बशुदे आनि त्याचा नंतर हाज़ा आकार आहे याचा फुडचा जो तुम्हा लाँ वाम्लेस कलेल तभी फॉर्मचा मग इतका त्यावी आपलेला वापर होन ने पन ही जरनी मुठ्य है मीत्रान्नौ बिफोर यो अंड़स्टाइन दफार्मलेस मैं ज़े फार्मलेस समझने पुर्वी तो महला फार्म समझने जर विशा है महनुनस्या यह सुन्दर मूर्त्या है और प्रत्यक मूर्ति मदे सिग्निफिक्ञ्स है गनपती ची मूर्तिगे रुद्राक्षा यह प्रत्य गोष्ट ला सिगनिफिकन्स है नि मना मदे एक बहार तीफा सिगनिफिकन्स कडाला तेशा महतव कडाला आपन पलीकड तेचा ब्यार्ण जांजर का समझुन गेतला देव काया है तरह यह जरनी समझने पूर वी मुर्तिया महतवा चाहित आणि यह सुन्दन मूर्त्या तुम्हाला वेगविगा मंदिरा मदे भगाला मियती तर हाँ एक अभ्यासा है आता याचा नंतर जे शेवट सा कारण जे याचा वर आपन कंक्लूर करू सेवा आता श्री श्री रवी शंकर यांसा जो में मेसेज है कि तुम्ही लोकान ना सेवा करा लोकान ची हेल्प करा तुम्ही साहईबवांचा मंदिरा मधे गेला साल कि वह बरेश्य मंदिरा मधे भगेतला साल कि तीतक खिच आसत आ अणि आपन तीत गोरगरीबानना डोनेशन देतो जेवायला देतो तर तुम्हा कड़ून कही तरी सतकर्म घड़त सता आपन आपन आ कि आपन फक्त स्वताचा विचार करतो त्याविए अपन इतके फ्री अनि इतके लाइवली जगुनाई शकत में डिप्रेशन सा कार्णाचा है वाट इजनिट फॉर मी वाट इसनिट फॉर मी माया साथी काया है पंजर का तुमी सेवा कराला चालू केला अटोमेटिकली मी तुमी डिप्रेशन अनि अंग्जाइटी याचा तुन बाहर यू शकता तर हे एक ठिकान जाचा मदे इतक्या सगधा गोश्टी आपले अला अलड़ी तयार कुरून ठेवलेला पने एक सिंपल मेसेज तुम्हाला मी सांतो कि या गोश्टी समझावन या ग तुमग तिथा जाना मंदिरा माई जाना है कुप आउगड़ा है मनुन अपले जे पूर्वजाहे रिशी संत या लोकान नी फक्त मेथड्स टेकनिक्स इजीली तैयार कुरून ठेवलेला है कि अपले ला है हाजारो वर्ष जनसमूदाया पर्यंत लोग कल्याना साथी आप करना खुप आउगड़ा है पन्जर रेडिमेट टेकनिक्स तुम्ही करून ठेवला तो तुम्हाला ते गोष्टी संजो या ना संजो तुम्ही जर तिता गेला तर लेट से कम एका आपन फांडरी मदे जातो वाता और भट्टी मदे गरम आसत तुम्ही गेला तिता गरम हो कमी पड़तो है पन्जर मंदिर मेदे जाऊन अपला ताया वाजओतो आर्थी साथी तो जावे आपन ताया वाजओ वाला चलू करतो तर उज्वा मेंदू आने डावा मेंदू या गोष्टी बैलेंस वायला सुर्वात होता तर ही नान संगने पक्ष्छा जर का तुम्ही तुम्हाला आटोमेटिकली ब्रेञ सिंग बॉडी बैलेंसिंग माइन बैलेंसिंग या सक्गय वश्टी एनर्जी बैलेंसिंग या सगय मेनारा है तर हे महत्वाय मित्र कंडिर मेंदे मदू आपन जाने का जरूरी सा हे और यह सगयान पेक्ष्छा जी एक last but not least को disaster है कि जो पर यंत या सेशन में सांगित लिला है पन मित्रान नो लॉजिक अनी रीजन चा पलिकड खूप मोठ जग आ है जिता तुम्ही सरेंडर होता करन तुमसे लिटल माइन्ड आ है ये नहीमी प्रश्न विचारत रहानार पन जे बिगर माइन्ड आ है ब्रह्मन, कॉंश्यस्नेस, स तुम्ही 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 तुम तुम्चे निहुन जातात आणि त्या समर्पना मदे त्या सरेंडर मदे तुम्ची बिलिफ सिस्टम तुम्चे भाव तुम्ची भक्ती याचा एक याची वाड होते आशा पद्धती न हे एक मल्टी परपस पैकेज मनुशक्तो हा शब्द तोकड़ा है पन इंटलेक्ट तोई कि इतक्या सगल्या गोष्टी मेनाचा हे एक सुन्दर ठिकान मंजेच मंदिर ठैंक्यू मित्रान्नो नमस्ते